हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. मैं हूं गौरव। एक बार फिर से नेक्स्ट जेन क्लासिक और रॉयल एनफील्ड hunter 350 को स्पॉट किया गया है। अगर बात किया जाए नेक्स्ट जेन क्लासिक की, तो इस बार नेक्स्ट जेन क्लासिक को नॉर्मल एलॉय व्हील्स के साथ नहीं बल्कि ड्यूअल टोन एलॉय व्हील के साथ स्पॉट किया गया है। आप पिक्चर्स में देख सकते हैं इस एलॉय व्हील का डिज़ाइन नॉर्मल एलॉय व्हील से काफ़ी डिफरेंट है। इसमें जो स्पोक्स है वो हमें कर्व मिलेंगे और ये एलॉय व्हील हमें ड्यूअल टोन कलर में मिलने वाला है, ब्लैक और वाइट। यह dual tone alloy wheel next gen classic के लुक को और बेहतरीन बना दे रहा है। अगर बात करें लॉन्च डेट की, तो नेक्स्ट जेन क्लासिक बस अब कुछ हफ्तों में ही लॉन्च हो सकता है, क्योंकि मॉडल्स बन के रेडी हो गए हैं। तो ये आपके लिए एक गुड न्यूज़ है। अब बात करते हैं रॉयल एनफील्ड hunter 350 की। तो hunter 350 को भी स्पॉट किया गया है, लेकिन इस बार इसे एलॉय व्हील के साथ नहीं बल्कि स्पोक व्हील के साथ स्पॉट किया गया है। इसका मतलब hunter 350 आपको दोनों ऑप्शन में मिलेंगे, स्पोक व्हील के साथ भी मिलेगा और एलॉय व्हील के साथ भी मिलेगा। ये बाइक मार्केट में होंडा CB 350 RS और जावा 42 के साथ कम्पीट करेगी। इसमें जो हैंडल बार है वो आपको काफ़ी अपराइट मिल रहा है और सर्कुलर हेलोजन हेडलैम्प भी साथ में मिल रहा है अच्छा खासा। रॉयल एनफील्ड ने hunter 350 में भी अपने हेडलैम्प को हेलोजन ही रखा है। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको ड्यूअल पॉड सेमी डिजिटल मिलेगा विथ ट्रिपर नेविगेशन और साथ ही ड्यूअल चैनल ABS भी आपको इसमें मिलने वाला है। बात करें अगर इंजन की, तो इंजन 349 सीसी का रहेगा, सिंगल सिलेंडर फ्यूल इंजेक्टेड, जो मैक्स पावर जनरेट करेगा 20 HP और मैक्स टॉर्क जनरेट करेगा 27 Nm और ये आपको 5 स्पीड गियर ट्रांसमिशन मिलने वाला है। तो I hope दोस्तों आपको मेरा वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। अगर हेल्पफुल लगा होगा तो लाइक कीजिएगा, चैनल पे पहली बार आ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.